नमस्कार बाई और बैनों यह जो आप देख रहे हैं उसको कहते हैं गुड्राइ कि खेत के अंदर हम मक्की के बूटे को कैसे मजबूत में बरसात में तो आप देख सकते हैं यहां पर मक्की के बूटे के पास दूल इकटे की जाती है कि जिससे बूटा कमजोर ना पड़े और इससे बूटा मजबूत और इस पर अच्छा बूटा लगता है बूटा जिसको कहते हैं जिसमें दाने लगे होते हैं तो आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि मक्के की फसल को मक्के को कैसे मजबूत बना जाता है जिससे मक्के की फसल ज्यादा होती है तो ये एक तो बिजने के एक महीने के बाद किया जाता है और दूसरा इसमें इसको गुडाई कहते है तो आप इस वीडियो में गुडाई कैसे की जाती है अब मक्के के पास देख सकते हैं कितना मिटी कठी की हुई है जिसी मचा पानी में कमजोर निपड़ता है और मजबूत होता है आपने इस वीडियो में सीखा कि हम मक्के की फसल को कैसे मजबूत बनाते हैं यह जो लड़की है कितनी मेनस से कितने जोर से मक्के की गुड़ाई कर रही है आव यहां पर मक्का चार-पांच कुइंटल होगा इतनी में और खेत में जाने की जूरत नहीं जितना मक्का यहां मिल जाएगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो इसको प्लीज लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें साथ में लोगों को भी बताए कि मक्के की फसल को कैसे उपजा जाता है और कैसे उसकी उपज को बढ़ा जाता है धन्यवाद